तो वही भोपाल में आज BJP RSS की समनवाई बैठक होगी जिसमें कि संग, संगठन और सरकार के प्रमुकनिता शामिल होगे जब अलपूर से लोटकर सीएम डॉक्टर मोहन यादा भी इस बैठक में शामिल होगे बैठक में सरकार और संगठन के बीच समनवाई पर चर्चा होगी सरकार के कामकाज को लेकर भी रणनीती बनेगी और मध्या प्रदेश में जएस पार्टी को बड़ा जटका लगा है दरसल महेंडर कन्नौज अब बीजेपी में शामिल होगे हैं इस दोरा यहाँपर मौजूद रहे अपनी एक अलग्स पहचान बना करके लगातार निश्वार्थ भाव से काम करने वाले विक्ति के नाते आपकी पहचान है और हमारे लिए ये स्वभागी की बात भी है कि आप ठीक समय पे ठीक निड़ने ले करके आपने अपनी भुमी का तय की है भारती इंता पार्टी परिबार में आपका स्वागत है अभिनंदन है मुझे इस बात की खुशिये में समाधिक संगटन के माध्यन से हम लोग काम करते हैं हम लोग आंदोलन कारी है लेकिन हमेशा आंदोलन से कोई चीज नहीं होती समाध की भी आवशकता होती है तो समाध की रूप में मैं यहाँ पर संगट सत्ता और संगटन से समाध तो वही देवास में BJP सांसद महेंदर सिंग स्वलंकी को जान से मारने की धमकी मिली है दरसल सांसद ने इस विशे में पुलिस को शिकाइद दी और सांसद का यह कहना है कि उत्तर प्रदेश के कानपुर से किसे ने फोन किया और अब शब्द बोलने के बाद जान से मारने की धमके दी शिकायत के बाद पुलिस ने पूरे मामले की जाँच शुरू कर दी है और साथ ये खबर खंडवा से जहां फलिस्तीनी जंडा लहराया गया दरसल फिलस्तीनी जंडा लहराने वालों पर मोगट रोड पुलिस ने कारवाई करते हुए केस दर्ज किया है आपको बता दें कि चार लोगों पर ये केस दर्ज हुआ है मोहरम के जुनूस में फिलस्तीन का जंडा लहराया था बजरंग दल ने इस पर शिकायत की थी मोहरम के जुनूस के दौरान लोगों द्वारा लहराया गया और जिसके कारण आसपास काफी आक्रोस की भी और इस्तित वही और खंडवा सहर में कहीं ने के इसको लेके सामताइक सवहार्द की भी इस्तित बिगढ़ने की पोरांदेशा था इसी को मद्दे ने जर रखते हुए पुलिस ने पूरे प्रकरण की गंबीरता सी जांस की और जांस की बाद ये तथ्या है कि चार इवक थे जो उनोंने एक राय होके इस तरह का कृत्त किया था जिस पर से थाना मोगट में दाराएक सचानबे एक और दो के भारती नया संगिता के तर प्रकराण पंजिबद करके विवेचन की जा रही है 36 गड के कोईला गोटाला और महादेव सर्टा आप मामले में ACB EOW ने रायपुर की स्पेशल कोट में चार्चिट पेश की दरसल कोल केस में EOW ने 6000 से जादा पन्नों की चालान पेश किया है आरोपी मुईनुद्दीन कुरेशी, रोशन कुमार सिंग, पारेख कुमार कुर्रे और राहुल कुमार सिंग, मोंटू और वीरेंदर कुमार जैस्वाल, लक्षमी कान्तिवारी और समीर विश्णोई की भी कोट में पेशी हुई अब मानिनाले जो आजिश करता है वह भी कोटी आजिश होगा, पता चलेगा, तब तक आजिश होगा नहीं है वागए अमने आपतीक की है, वहाँ पेशी आजिश को बिली चाहिए, वो कट्रिया नहीं पार कुटी है अब में अपनी चाहशी को बिली करके पेश करती है, जो अब ही आजिश में रिशन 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 के उनके अगेश्ट नहीं जानी है अभी हमको जाने हैं सब कुछ बुझवाल को का, कितने पंडों का चलाने हैं, क्या सब्रूप में हैं कि अजिए रिशन वे बुच्तों कि अभी हमुटों कि अभी हम फ्योरी प्योरी तो सुप्योरी